हेलो, मैं आज आप लोगों को नमबर रीडिंग और, सौरी मैं आज आप लोगों को अब आखरसे पर नमबर रीडिंग करना और प्लेश वैलिउ फेस वैलिउ बताने जा रहेंगे सबसे पहले मैं आप लोगों फेस्वेक प्लीस अब एकस बताऊंगे अब हम लोग अब मैं आप लोगों को अब एकस बताऊंगे मैंने एक नमब लिया 34593726 तो 3 कलोर 445 एक 93,726 सबसे अब यह नहीं miles 10 वह में आप लोगों की 6 है लिखा रूप से और सहीं- si ऐ है 6 से लिखा है तो मैंने इसलिए यहां पे 6,6 से कल बना जो और के position 6 मैं इसलिए मैंने 6 से कल स्थे और टेंस के position 2 है इसलिए मैं थो सर्कल्स बनाए है और hundred के position में 7 है तो मैंने 7 circles बनाए है और thousand पे 3 है तो इसलिए मैंने 3 circles बनाए है ten thousand पे 9 है इसलिए मैंने 9 circles बनाए है lakh पे 5 है इसलिए मैंने 5 बनाए है 10 लाग पे 4 है इसलिए मैंने 4 सर्कल्स बनाया है और करोड पे 3 है इसलिए मैंने 3 सर्कल्स बनाया है और फिर मैंने एक और नम्ब लिया 1, 2, 7, 3, 5, 4, 6, 2 1 करोड तो 27,35,462 तो आप देख सकते हैं 1 के पोजीशन में 2 है इसलिए मैंने 2 सर्कल्स बनाया है 10 के पोजीशन में 6 है इसलिए मैंने 6 सर्कल्स बनाया है 100 के पोजीशन में 4 है इसलिए मैंने 4 सर्कल्स बनाया है थाउजन के पोजिशन में 5 है इसलिए मैंने 5 सर्कल्स बनाया है और 10,000 के पोजिशन में 3 है इसलिए मैंने 3 सर्कल्स बनाया है लेक के पोजिशन में 7 है इसलिए मैं 7 सर्कल्स बनाया है और 10 लेक के पोजिशन में 2 है इसलिए मैंने 2 सर्कल्स बनाया है करोड पे 1 है इसलिए मैंने 1 सरकल बनाया है और आप देख सकते हैं मैंने एक और नमबर लिया है 206402 और देख सकते हैं कि 1s के पोजीशन में 2 है इसलिए मैंने 2 सरकल्स बनाया है 10s के पोजीशन में 0 है इसलिए मैंने कुछ नहीं बनाया है और 100 के position में 4 है इसलिए मैंने 4 circles बनाया है 1000 के position में 6 है इसलिए मैंने 6 circles बनाया है और 10,000 के position में 0 इसलिए मैंने कुछ नहीं बनाया है और 100 के position में 2 है इसलिए मैंने 2 बनाया है अब आप लोगों को अब एकस पे नंबर रीडिंग करना आ गया होगा अब मैं आप लोगों को प्लेस वैल्यू बताने जा रही हूँ अब देखिए जीरो है तो उसके आगे कोई डीजिट नहीं है इसलिए वही नंबर रहेगा वन्स प्लेस पे है तो नंबर ही हो जाएगा और टैंस है तो टैंस के आगे वन से वह अब आप लोग जीरो नंबर मानेंगे पहले हमें ध्यान देना है कि हमें किस पोजीशन का प्लेस वैल्यू निकालना है अगर हमें थाउजन का प्लेस वैल्यू निकालना है तो हंड्रेस टैंस वन से प्लेस जीरो हो जाएगे अगर हमें 100 का प्लेस वैल्य निकालना है तो वन्स जीरो हो जाएंगे और अगर 10 का प्लेस वैल्य निकालना है तो वन्स जीरो हो जाएगा और अगर 10 का प्लेस वैल्य निकालना है तो वही नंबर रहेगा जैसे मैंने नमबर लिया है 4029 तो नाइन वन्स के प्लेस पे है इसलिए वही नाइन रहेगा और टेंस के प्लेस पे है इसलिए वन्स को जीरो माने जाएगा इसलिए 20 होगा और जीरो हंडर्स के प्लेस पे है इसलिए जीरो को जीरो ही कहेंगे और 4000 के प्लेस पे है इसलिए हम लोग जीरो के लाइए है अब मैंने एक और लिया है 54029 तो अब 911 के प्लेस पे है इसलिए 9 रहेगा तू टेंस के प्लेस पे है इसलिए तू रहेगा और तू टेंस के प्लेस पे है इसलिए वन्स को जीरो मान लिया जाएगा और जीरो हंड्रेस के प्लेस पे है इसलिए जीरो को जीरो ही कहा जाएगा और फॉर थाउजन के प्लेस पे है इसलिए फॉर हंड्रेस तेंस वन्स को ार 5 and 10,000 के प्लीस पे इसले थाउजेंड यंड्रेट, tänd's one सब 1 समाने ले जाएगा जीरो की प्लीस वैलू सो जीरो ही होती है और मैं आप लोगों को faceVALU बताने जा दारी। face value का मतलब वही नंमबर होता है तो one के पे से 1 तो one के पे है 9 5 0 1 तो one का one ही रहेगा फेस वैल्यू का कोई भी डिजिट अलग नहीं होगा वही नमबर रहेगा 1 का 1, 0 का 0, 5 का 5, 9 का 9 और मैंने एक और नमबर लिया है 7, 1, 9, 6, 4 तो मैंने बताया था कि जो फेस वैल्यू होता है वो सेम नमबर होता है तो वो सेम ही डिजिट रहेगा 4 का 4, 6 का 6, 9 का 9, 1 का 1, 7 का 7 I hope you understand Thank you and bye